अगर आपने भी forever living products में आपको वर्क करना चाहते हैं और उसमें आपने आईडी क्रिएट कर ली लेकिन आपको आईडी क्रिएट करने के बाद आपको कंफ्यूजन रहता है कि अगर मैंने टू सीसी नहीं किया तो क्या मेरी आईडी जो क्रिएटेड है वो मेरी आईडी क्या टर्मिनेट हो जाएँगी या फिर कंपनी मेरी आईडी ब्लॉक कर देंगी? तो इससे रिलेटेड मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि जो कुछ आपका कंफ्यूजन है आईडी से रिलेटेड उस कंफ्यूजन का सोल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। सो हेलो एवरीवन मेरा नाम सुजाता है, मैं एक हाउस वाइफ हूँ और डिजिटल मार्केटर तो जैसे कि मैंने आपको बताया, जब आप आईडी क्रिएट कर लेते हो, उसके बाद आपका आईडी अगर आपने टू सीसी लेवल कंप्लीट नहीं किया तो क्या आपकी आईडी डिलीट हो जाएँगी? तो जी नहीं, अगर आपने आईडी तो कंपनी के पॉलिसी के अनुसार 45 आप वो कंपनी के पॉलिसी जो कि मेन वेबसाइट पे है, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि कंपनी के पॉलिसी के हिसाब से और जब आप आईडी क्रिएट कर लेते हो, वहाँ से 45 डेज़ का आपको 45 दिन का आपको टाइम मिलता है। तो आईडी क्रिएट करने के बाद आपको 45 दिन का टाइम मिलता है, उसमें आपको कुछ ना कुछ बिलिंग करनी होती है। जैसे कि अब फॉरेन में मिनिमम बिलिंग थाउज़ेंड रुपीज़ से होती है, तो उसमें अगर आपने थाउजेंड रुपीज़ से आपने बिलिंग कर ली, या फिर जो प्रेफर्ड कस्टमर का पॉलिसी है फाइव थाउज़ेंड का, या फिर डायरेक्ट टू सीसी अगर आपने कर लिया फोर्टी फाइव डेज में, तो आपकी आईडी टर्मिनेट नहीं होंगी, वो सेफ है, उसको कुछ भी नहीं होगा। लेकिन अगर 45 डेज में अगर आपने आपके आईडी पे कुछ भी प्रोग्रेस नहीं किया, मतलब आपने कुछ भी उसमें ना कि मिनिमम बिलिंग की है, ना फिर प्रेफर्ड कस्टमर की बिलिंग है, या फिर ना कि टू सीसी किया है, तो फिर आपकी 45 डेज में आपकी आईडी टर्मिनेट हो जाती है। मतलब आपकी जो आईडी है वो डेटाबेस से रिमूव किया जाता है फॉरएवर की कंपनी के थ्रू। इसलिए अगर आपने अगर आपने आईडी क्रिएट कर लिए तो उसमें आपको मिनिमम बिलिंग जो कि होती है थाउजेंड रुपीज़ की, तो वो आपको मिनिमम करना होता है, तो फिर आपकी आईडी सेफ रहती है, उसको कोई टर्मिनेट नहीं कर सकता। जैसे कि अभी बहुत से टीम में बोला, बोला जाता है या फिर आपको बोला जाता है कि मैम हमने तो आईडी क्रिएट कर लिए और फिर हमने थाउजेंड रुपीज़ देके या पंद्रह सौ रुपये या दो हज़ार रुपये हमने देके हमारी सीट बुक कर ली है या फिर हमने सीट हमारी कंफर्म कर ली है, तो इस टाइप का भी बोला जाता है। तो जी हाँ, अगर आपने ऐसा अगर था मिनिमम थाउजेंड की भी अगर आपने बिलिंग की है, कुछ ना कुछ प्रोडक्ट्स खरीदा है अपने आईडी से, तो फिर आपकी आईडी टर्मिनेट नहीं होगी। और आपको उसमें अगर रियली बिजनेस करना होगा, आपकी आईडी कंटिन्यू रखना होगा, तो आपको मिनिमम बिलिंग करनी होती है, या फिर एज अ प्रेफर्ड कस्टमर की जो फाइव थाउजेंड की बिलिंग होती है वो आप करके अपना बिजनेस ग्रो कर सकते हो और स्टार्ट कर सकते हो। तो होप सो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपने आईडी क्रिएट भी कर ली होंगी तो आपको 45 डेज में आपको उसमें कुछ ना कुछ बिलिंग करनी होती है, तभी आपकी आईडी सेफ है, वो टर्मिनेट नहीं होगी। और वही 45 डेज में अगर आपने उसमें कुछ भी प्रोग्रेस या कुछ भी बिलिंग नहीं की होंगी तो फिर आपकी 45 डेज में आपकी आईडी टर्मिनेट हो जाती है।
और अगर फॉरएवर से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी इश्यूज आता है, कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो आप दी हुए व्हाट्सएप नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगी। So thanks for watching my video. मिलते हैं कोई अगले वीडियो में।